नेवेंबर 2018 के अंदर कई सारे एकसाइटिंग स्मार्ट फोन्स जब वो इंडिया में लॉंच होने वाले हैं और इस वीडियो में मैं उन्ही फोन्स की बात करूंगा जिन फोन का लॉंच इंडिया के लिए कंफर्म हो चुका है तो सबसे पहले बात करते हैं OnePlus 6T की यह फोन देखा जाए तो कल ही लॉंच हो चुका है और इंडिया में जो फोन है वो 2nd November से मिलना चालू हो जाएगा और देखा जाए तो यह पूरा का पूरा OnePlus 6 का ही हलका सा एक थोड़ा सा एडवांस वर्जन है जिसके अंदर आपको water drop notch मिलता है fingerprint screen unlock मिलता है और इसके अंदर कोई भी headphone jack नहीं मिलता है तो इसके उपर एक detail वीडियो आने वाला है तो उस वीडियो के लिए बने रह सकते हैं और इसके साथ जो दूसरे फोन्स होने वाले वह हुआवे के तीन फोन जिनका नाम है Mate 20, Mate 20 Pro, Mate 20X और हाँ यह जो फोन से हुआवे ब्रांट के अंदर आएंगे, और नहीं आएंगे, तो इन तीनों ही फोन्स की प्राइसिंग है थोड़ी आपको जादा ही देखने को मिल सकती है, और अगर 20 Pro, 20X की बात करें तो यह ट्रिपल कैमरा वाले फोन्स होंगे, जबकि जो Mate 20 उसके अंदर आपको ड्वल कैमरा ही देखने को मिलेंगे और जो 20 Pro जो 20X है ना उसके अंदर आपको अंडर डिस्प्ले फिंगर प्रिंट स्कैनर भी देखने को मिलेगा और इन फोन्स के अच्छी बात है कि जो फोन्स आएंगे ना ये 40 वाट के सूपर चार्जर के साथ आएंगे और अगर ऐसा होता है ना तो ये इंडिया में मिलने वाले सबसे तीजी से चार्ज होने वाले फोन्स होंगे और इसके अलावा सेमसंग भी अपने एक स्मार्ट फोन लाउंच करने वाली है जिसका नाम है सेमसंग गैलेक्सी A9 ये देखा जाया तो पहले ही दूसरी कंट्रीज में लाउंच हो चुका है और ये पहला एसा स्मार्ट फोन है सेमसंग की तरफ से जो रेडमी नोट 6 प्रो पहले ही थाइलेंड में लाउंच हो चुका है और देखा जा तो रेडमी नोट 6 प्रो ना वह सकता है शायद कोई दूसरा फोन हो लेकिन देखने वाली बात होगी कि शाओमी अपना कौन सा फोन इंडिया के अंदर लाउंच करती है और एक और कि मीम X3 को लाउंच कर दी इंडिया में क्योंकि इंडिया में अभी कई सारे लोग मीम X3 का बहुत बेसबरी से इंतिजार करने हैं तो देखना होगा कि मीम X3 आता है कि नोट 6 प्रो आता है या फिर दौन ही आते है और इसके अलावा नोकिया भी अपना नोकिया 7.1 प्लस जो स्मार्ट फोन है वो रिलीज कर सकता है नवेंबर के अंदर ही और ये फोन देखा जाए तो नोकिया X7 के नाम से चाइना में पहले ही लॉंच हो चुका था इसके अंदर आपको स्नैप ड्रेगन 710 का प्रोसेसर देखने को मिलता था और जो चाइना में जो उसकी प्राइसिंग के हसाब से 19,000 रूपीज के राउंड थी तो अगर ये फोन इंडिया में आता है और नोकिया सही प्राइसिंग रखती है न तो ये 20,000 के आसपास का फोन हो सकता है और अगर 20,000 में स्नैप ड्रेगन 710 पहली बार अगर इंडिया में किसी फोन में देखने को म आप लगा है कि कुछ समय पहले जो और ने अपना नर प्ले लाउंच किया था नवो इंडिया का चीज देखने को मिलती है लेकिन की लिए अभी के लिया कर नूबियार एड़ मैजिक इंडिया में लाउंच होता है न तो ये इंडिया में बिखने वाला पहला गेमिंग स्म लाँच अभी कंफर्म नहीं है तो वो है आसुस का आरोजी फोन और यासुस की तरफ से एक प्रॉपर गेमिंग स्मार्ट फोन है जिसके कई सारे अलग अलग ऐसे सरी जाते है तो अगर आसुस आरोजी फोन भी अगर इंडिया में आता है ना तो इस फोन की जो प्राइसिंग थेंक यू आपका वीडियो देखने के लिए मैं आपसे मिलता हूं नेक्स वीडियो में गुड़ बाई